भारत की ब्रह्मोस, अमेरिका की टॉमहॉक चीन का काल तैनात करने जा रहे दो पड़ोसी देश। फिलीपींस ने 2022 में भारत के साथ ब्रह्मोस मिसाइल को हासिल करने के लिए समझौता किया था। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। दुनिया की सबसे तेज सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल के इलाके में पहुँचने को चीन की दादागिरी पर लगाम लगाने की दिशा में महत्वपूर्ण कदम माना जा रहा है। इसके साथ ही अमेरिकी मिसाइल भी यहाँ पहुँच रही है। चीन काफी समय से अपने पड़ोसियों के समुद्री क्षेत्र में आक्रामक तरीके से घुसपैठ कर रहा था, लेकिन अब चीन को उसी की भाषा में जवाब मिलने जा रहा है। चीनी नौसेना के आक्रामक रवैये का जवाब देने के लिए दो पड़ोसी जापान और फिलीपींस ऐसे हथियार तैनात करने जा रहे हैं जिन्हें चीन के लिए काल माना जा रहा है। मार्च के अंत तक फिलीपींस को अपनी पहली एंटीशिप क्रूज मिसाइल ब्रह्मोस मिलने की उम्मीद है। वहीं जापान अपने सुरक्षा बलों को टॉमहॉक मिसाइलों को संचालित करने के लिए प्रशिक्षण शुरू करने की योजना बना रहा है। ये बताता है कि इस इलाके में चीन का मुकाबला करने के लिए तैयारी शुरू हो गई है। ब्रेकिंग डिफेंस की रिपोर्ट के अनुसार फिलीपींस और जापान में हथियारों की तरफ ये दौड़ यूँ ही नहीं है। इसके लिए चीन ही जिम्मेदार है, जो उत्तर कोरिया के साथ घातक मिसाइल कार्यक्रम में लगा हुआ है। International Institute of Strategic Studies IISS के अनुसार विदेशों में बीजिंग की कार्रवाई और घरेलू स्तर पर चीन और उत्तर कोरिया के मिसाइल कार्यक्रम क्षेत्रीय सुरक्षा को कमजोर कर रहे हैं और प्रतिक्रिया में अन्य देशों को अपनी लंबी दूरी के हमले की क्षमता में सुधार के लिए प्रेरित कर रहे हैं। भारत से ब्रह्मोस मिसाइल ले रहा है। फिलीपींस जनवरी 2022 में फिलीपींस ने भारत के साथ ब्रह्मोस मिसाइल के लिए समझौता किया था और इस तरह वह इस मिसाइल का पहला विदेशी खरीदार बना था। फिलीपींस के तत्कालीन रक्षा सचिव ने मिसाइल के समझौते पर हस्ताक्षर करते हुए कहा था कि दुनिया की सबसे तेज सुपरसोनिक क्रूज मिसाइलों के रूप में ब्रह्मोस मिसाइलें हमारी संप्रभुता और अधिकारों को कमजोर करने के किसी भी प्रयास का जवाब देंगी। ब्रह्मोस मिसाइल का विकास भारत और रूस ने मिलकर किया है। मिसाइल की रेंज 290 किमी है, जो इसे स्प्रैटली द्वीप समूह के करीब और फिलीपींस ऑफ ताइवान के बीच रणनीतिक महत्व के जलडमरू मध्य तक पहुँचने की अनुमति देती है। दक्षिणी चीन सागर में चीन की बढ़ती आक्रामकता ने फिलीपींस को खतरनाक हथियारों की तरफ बढ़ने के लिए प्रेरित किया है। चीन की आक्रामकता का ताज़ा सबूत 4 मार्च की घटना है, जब चीनी तटरक्षक जहाजों ने फिलीपींस के जहाज पर पानी की बौछार की थी, जिसमें चालक दल के चार सदस्य घायल हो गए थे। जापान भी तैनात करेगा मिसाइल। जापान ने शुरुआत में 2026 और 2027 तक टॉमहॉक के नवीनतम संस्करण ब्लॉक वी की 400 मिसाइल खरीदने और एजिस बैलिस्टिक मिसाइल रक्षा प्रणाली से लैस जापानी विध्वंसक पर तैनाती की योजना बनाई थी। लेकिन जापान ने चीन के साथ बढ़ते तनाव के चलते ब्लॉक वी की जगह इसका पुराना वेरिएंट ब्लॉक आईवी 2025 तक देने का अनुरोध किया, जिसे अमेरिका ने मंजूर कर लिया है।
अब मार्च के अंत तक जापानी नौसैनिक मार्च के अंत में मिसाइलों को संचालित करने का प्रशिक्षण शुरू करेंगे। दोस्तों, ऐसी और भी जानकारी सबसे पहले पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें और कमेंट करके बताएं आपको वीडियो कैसी लगी। धन्यवाद।